गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बच्चों, आज हम पढ़ेंगे वाक्य रूपांतरण। वाक्य रूपांतरण क्या होता है? वाक्य रूपांतरण का अर्थ होता है वाक्य में परिवर्तन। बच्चों, परीक्षा में प्रायः निर्देशानुसार वाक्य को रूपांतरित करने से संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं। इसमें आपको कोई वाक्य दे दिया जाएगा और उसमें पूछा जाएगा कि रेखांकित शब्दों के स्थान पर नहीं हटाइए या रेखांकित शब्द के स्थान पर विशेषण का प्रयोग कीजिए या भाववाचक संज्ञा का प्रयोग कीजिए। इस प्रकार के प्रश्न आपके परीक्षा में पूछे जाएँगे। वाक्य का रूपांतरण किस प्रकार किया जाता है, हम इस पाठ में पढ़ेंगे। वाक्य रूपांतरण के लिए किसको आधार बनाया जाएगा, आइए इसे देखते हैं। तो इसका पहला है विशेषण के स्थान पर भाववाचक संज्ञा का प्रयोग। दूसरा है भाववाचक संज्ञा के स्थान पर विशेषण का प्रयोग। इस तरह से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तीसरा है सर्वनाम परिवर्तन, कोई वाक्य दे दिया रहेगा और सर्वनाम का परिवर्तन करना होगा। चौथा है वाक्य का अर्थ बदले बिना नहीं जोड़ना या हटाना। पांचवा है वाच्य एवं काल परिवर्तन। छठवां है शब्द समूहों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग। सातवां है लिंग एवं वचन परिवर्तन। आठवां है अर्थ एवं रचना के आधार पर वाक्य परिवर्तन। नौवां है समश्रुति भिन्नार्थक शब्द का प्रयोग। और दसवां है अन्य। विशेषण के स्थान पर भाववाचक संज्ञा का प्रयोग किस प्रकार होता है, आइए इसे देखते हैं। भाववाचक संज्ञाएँ क्या होती है और इसे कैसे बनाया जाता है, आइए इसे भी देख लेते हैं। भाववाचक संज्ञाएँ मूल शब्द नहीं होती हैं। ये संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण तथा क्रियाओं में ई, त्व, ता, पन, पा, आवट, आहट, त्य आदि प्रत्यय लगाकर बनाई जाती हैं। तो यहाँ पर आपका एक सेंटेंस दिया है, वह भूखा है। भूखा शब्द जो है वो विशेषण शब्द है, वह सर्वनाम है और एक वचन का कर्ता है और भूख भाववाचक संज्ञा है। तो जब हम भूख शब्द का प्रयोग करेंगे तो वाक्य बनेगा, उसे भूख लगी है, उसे सर्वनाम शब्द है और ये भी एक वचन है। वह के स्थान पर उसे शब्द का प्रयोग करेंगे, क्योंकि अगर हम वह भूखा है, अगर हम ये कहते हैं कि वह भूख लगी है तो यह वाक्य गलत माना जाएगा। इसलिए बच्चों, जब भी ऐसे विशेषण के स्थान पर भाववाचक संज्ञा का प्रयोग करिए तो आपको ध्यान क्या देना है कि जो चीज़ पूछा जाए, रेखांकित शब्द में पूछा जाए, उसे आप प्रयोग अवश्य करिए। दूसरा दिया है, मैं बहुत प्यासा हूँ। प्यासा के स्थान पर प्यास शब्द का प्रयोग करने के लिए यहाँ बोला जा रहा है। तो मैं के स्थान पर मुझे शब्द का प्रयोग करेंगे और प्यासा शब्द जो है वो विशेषण शब्द है और प्यास शब्द जो है वो भाववाचक संज्ञा है। तो जब भी हम वाक्य में परिवर्तन करेंगे तो उसके अनुसार कर्ता और क्रिया में भी हम परिवर्तन कर सकते हैं। सिर्फ जो रेखांकित शब्द पूछा जा रहा है उसमें हम परिवर्तन नहीं करेंगे।
तीसरा है, वह बहुत क्रोधित हो गया। क्रोधित के स्थान पर क्रोध का प्रयोग करना है। तो क्रोधित शब्द जो है वो विशेषण शब्द है। अब उसका जो भाववाचक संज्ञा है वो क्रोध है, तो वह के स्थान पर हम उसे का प्रयोग करेंगे। उसे बहुत क्रोध आ गया, तो जो वाक्य बनेगा वह वाक्य इस प्रकार बनेगा कि उसे बहुत क्रोध आ गया। बच्चों, इस प्रकार के वाक्य में परिवर्तन करते समय सबसे विशेष बात यह है कि जब हम वाक्य में परिवर्तन करते हैं तो उसके दोनों अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए, दोनों अर्थ एक ही समान निकलना चाहिए। जैसे वह भूखा है या उसे भूख लगी है, दोनों ही कंडीशन में एक ही अर्थ निकल रहा है। आप जो भी तीनों वाक्य दिया है, अब तीनों वाक्य को बोल करके देखिए, तीनों का अर्थ एक ही समान आपको प्रतीत होगा। दूसरा है भाववाचक संज्ञा के स्थान पर विशेषण का प्रयोग। जैसे आलस्य के कारण वह सफल नहीं हो पाया। अब यहाँ देखिए जो रेखांकित शब्द है कि आलस्य के स्थान पर विशेषण का प्रयोग कीजिए, ये रेखांकित शब्द दिया हुआ है। तो आलस्य जो है वो भाववाचक संज्ञा है। अब उसका जो विशेषण शब्द होगा वो आलसी होगा। जो उसका वाक्य परिवर्तन होगा वह होगा आलसी होने के कारण वह सफल नहीं हो पाया। दूसरा है कच्चे आम में बहुत ज़्यादा खटास होती है। अब यहाँ पर देखिए खटास के स्थान पर खट्टा का प्रयोग करना है। खट्टा शब्द विशेषण है और खटास शब्द भाववाचक संज्ञा है और खटाई शब्द भी भाववाचक संज्ञा है। खटास और खटाई हम दोनों लिख सकते हैं। तो जब हम इसको भाववाचक संज्ञा के स्थान पर विशेषण का प्रयोग करेंगे तो यह वाक्य बनेगा, कच्चा आम बहुत ज़्यादा खट्टा होता है। तीसरा है, वाणी की मधुरता सभी को आकर्षित करती है। यहाँ पर रेखांकित शब्द के स्थान पर विशेषण का प्रयोग करना है। रेखांकित शब्द क्या है? मधुरता। मधुरता शब्द भाववाचक संज्ञा है और माधुर्य शब्द भी भाववाचक संज्ञा ही होता है। इसका विशेषण शब्द है मधुर। तो जब इसका परिवर्तन करेंगे तो इसका वाक्य हो जाएगा, मधुर वाणी सभी को आकर्षित करती है। बच्चों, जब हम भाववाचक संज्ञा के स्थान पर विशेषण का प्रयोग करेंगे तो हमें इस बात का ध्यान देना होगा कि जब भी हम रेखांकित शब्दों के स्थान पर शब्द जो परिवर्तन करेंगे तो हमारा जो वाक्य है उस दोनों वाक्य का अर्थ नहीं बदलना चाहिए। जैसे देखिए, आलस्य के कारण वह सफल नहीं हो पाया और आलसी होने के कारण वह सफल नहीं हो पाया। इन दोनों कंडीशन में दोनों का अर्थ एक ही निकल रहा है। आप चाहे जो भी उदाहरण पढ़ लीजिए, तो हमको जब भी हम ये वाक्य परिवर्तन करेंगे, चाहे वो भाववाचक संज्ञा के स्थान पर विशेषण का प्रयोग करें या विशेषण के स्थान पर भाववाचक संज्ञा का प्रयोग करें, तो हमें इस बात का ध्यान देना होगा कि जब भी हम वाक्य परिवर्तन करें दोनों वाक्यों का अर्थ एक ही समान हो।
तीसरा है सर्वनाम परिवर्तन। सर्वनाम शब्दों का परिवर्तन किस प्रकार होता है, आइए इसे भी देखते हैं। पहला वाक्य है कि मैं चल नहीं सकता। अब इस वाक्य में दिया है कि मैं के साथ से का प्रयोग कीजिए। तो जब हम उसका वाक्य में परिवर्तन करेंगे तो मैं का हो जाएगा मुझसे, क्योंकि मैं के साथ मैं से तो लगा नहीं सकते हैं, तो हो जाएगा मुझसे, मुझसे चला नहीं जाता। दूसरा है हम तैरना नहीं जानते। यहाँ पर हम के स्थान पर हमें शब्द का प्रयोग करना है, तो वाक्य बनेगा हमें तैरना नहीं आता। तीसरा है तुम्हें मुझसे क्यों मिलना है। यहाँ पर तुम्हें के स्थान पर तुम शब्द का प्रयोग करना है, तो वाक्य बनेगा तुम मुझसे क्यों मिलना चाहते हो। बच्चों, सर्वनाम परिवर्तन करते समय जिन सर्वनाम शब्दों का परिवर्तन करने के लिए कहा जाए, सिर्फ आप उसी में परिवर्तन नहीं करेंगे, बल्कि उसके अगल-बगल शब्दों में, यानी कि जो कर्ता है या क्रिया में भी उसके अनुसार परिवर्तन कर सकते हैं। सर्वनाम परिवर्तन करते समय एक बात का और विशेष ध्यान देना होगा कि जो भी हम परिवर्तन करेंगे उससे उस वाक्य का अर्थ नहीं बदलना चाहिए। जैसे मैं चल नहीं सकता, यहाँ पर असमर्थता का भाव है, यहाँ और दूसरा वाक्य है मुझसे चला नहीं जाता, यहाँ भी असमर्थता का भाव है, तो दोनों वाक्य का अर्थ एक ही निकल रहा है। उसी प्रकार है हम तैरना नहीं जानते या हमें तैरना नहीं आता, दोनों कंडीशन में दोनों वाक्यों का अर्थ एक ही है। इस प्रकार बच्चों, जब भी हम सर्वनाम परिवर्तन या कोई भी नियम के अनुसार परिवर्तन करेंगे तो हमें इस बात का ध्यान देना होगा कि उन दोनों वाक्यों का अर्थ न बदले। चौथा है वाक्य का अर्थ बदले बिना नहीं जोड़ना या हटाना। पहला है कर्तव्य का पालन नहीं करने में दुख है। रेखांकित शब्द दिया है नहीं हटाइए किंतु वाक्य का अर्थ न बदले। अब हमको इस प्रकार इस वाक्य को लिखना है कि नहीं हटाए उसके बावजूद भी वहाँ का अर्थ नहीं बदले, अर्थात दोनों वाक्यों का अर्थ समान हो। तो इसका वाक्य बनेगा कर्तव्य का पालन करने में सुख है। ऐसे वाक्यों में बच्चों हमें इस बात का ध्यान देना होगा कि जैसे दिया है कर्तव्य का पालन नहीं करने में दुख है, यहाँ पर दुख जो है एक मुख्य शब्द है और यहाँ पर हम दुख का हमको विलोम शब्द खोजना है, तो दुख का विलोम शब्द होता है सुख। तो आप देखिए दूसरे वाक्य में दिया है कर्तव्य का पालन करने में सुख है। तो बच्चों आपने देखा नहीं शब्द हटाने के बाद भी इन दोनों वाक्यों के अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं हुआ।
दूसरा है, उनका जीवन सुरक्षित था। यहाँ पर नहीं का प्रयोग कीजिए किंतु वाक्य का अर्थ न बदले। बच्चों, सुरक्षित का विलोम क्या होता है? असुरक्षित। तो जो दूसरा वाक्य बनेगा, उनका जीवन असुरक्षित नहीं था। तीसरा है, इतनी आयु होने पर भी वह विवाहित नहीं है। यहाँ नहीं हटाइए परंतु वाक्य का अर्थ नहीं बदले। तो बच्चों, हमको सबसे पहले यहाँ क्या खोजना है? विलोम शब्द खोजना है। तो विवाहित का विलोम शब्द होता है अविवाहित। तो जो इसका वाक्य बनेगा, इतनी आयु होने पर भी वह अविवाहित है। तो बच्चों, आपने देखा कि नहीं हटाने पर भी इन दोनों वाक्यों का अर्थ एक समान है, इन दोनों वाक्य का अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। तो बच्चों, जहाँ पर आपको ऐसे शब्द मिले कि नहीं हटाइए या नहीं का प्रयोग कीजिए या नहीं जोड़िए, तो सबसे पहले उस शब्द को खोजना है जिसका हम विलोम शब्द बना सकते हैं। पांचवा है वाच्य एवं काल परिवर्तन। सबसे पहले काल परिवर्तन देखते हैं। इसमें पहला वाक्य दिया है, मुसाफिर धर्मशाला में विश्राम करते हैं, जो कि वर्तमान काल में है। अब इसको निर्देशानुसार भूतकाल में इसे बदलना है, तो इसका वाक्य हो जाएगा, मुसाफिर धर्मशाला में विश्राम करते थे। बच्चों, आपको पता है कि वर्तमान काल में जो अंतिम अक्षर होता है क्रिया का अंतिम अक्षर वो ताते ती होता है, रहा रही रहे हैं होता है, और भूतकाल में था थे थी होता है अंतिम अक्षर, और भविष्य काल में गागे गी होता है। बच्चों, इस प्रकार भी हम भूत, वर्तमान और भविष्य काल को आसानी से पहचान सकते हैं। दूसरा है, हलवाई ने जलेबियाँ बनाई थीं। भविष्यत काल में इसे बदलने के निर्देश दिए गए हैं। भविष्यत काल में जब हम इसका प्रयोग करेंगे तो हो जाएगा, हलवाई जलेबियाँ बनाएगा। जंगल के राजा शेर ने पशु समाज की असुरक्षा से चिंतित होकर पशुओं की एक सभा बुलाई। बच्चों, इस वाक्य को भविष्यत काल में बदलना है तो इसका हो जाएगा, जंगल का राजा शेर पशु समाज की असुरक्षा से चिंतित होकर पशुओं की एक सभा बुलाएगा। बच्चों, वाच्य परिवर्तन किस प्रकार होता है, आइए इसे भी देखते हैं। कर्तृवाच्य का भाववाच्य में परिवर्तन, भाववाच्य का कर्मवाच्य में परिवर्तन किस प्रकार होता है, इस वाक्य में देखते हैं। पुलिस द्वारा तीन आतंकवादी पकड़े गए। यहाँ पर यह जो वाक्य है वह कर्मवाच्य है, क्योंकि इस वाक्य में द्वारा लगा है तो द्वारा जो होता है वह कर्म वाच्य में ही लगाया जाता है। अब इसको, इस वाक्य को कर्तृवाच्य में बदलना है तो कर्तृवाच्य में बदलेंगे तो पुलिस ने तीन आतंकवादी पकड़े, क्योंकि यहाँ पर पुलिस ने जो है वो कर्ता है और कर्तृवाच्य में कर्ता ही प्रधान होता है। दूसरा वाक्य है, रोगी सो नहीं पाया। अब इस वाक्य को भाववाच्य में बदलना है।
रोगी सो नहीं पाया, यह एक कर्तृवाच्य है। अब इसको भाववाच्य में बदलना है तो रोगी से सोया नहीं गया। बच्चों, भाववाच्य में क्रिया का संबंध न तो कर्ता से होता है और न कर्म से। इसमें क्रिया सदैव एक वचन पुल्लिंग रूप में रहती है तथा इसकी जो क्रिया होती है वह हमेशा अकर्मक होती है। इसमें क्रिया का भाव ही मुख्य होता है, इसलिए यहाँ पर रोगी से सोया नहीं गया। गायक भजन गा रहा है, यह एक कर्तृवाच्य है। अब इसको कर्मवाच्य में बदलना है। बच्चों, जब भी कर्मवाच्य में बदलते हैं तो के द्वारा, से द्वारा बीच में शब्द जोड़ दिए जाते हैं। जैसे देखिए यहाँ दिया है। अब इसको कर्मवाच्य में बदलेंगे तो गायक द्वारा भजन गाया जा रहा है। छठवां है शब्द समूहों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग। शब्द समूह का अर्थ होता है अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग। वाक्य है, गर्मियों की छुट्टियों में मैंने अपने मित्रों के साथ मसूरी घूमने जाने का निर्णय लिया। बच्चों, यहाँ देखिए दिया है रेखांकित शब्दों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग करना है। तो गर्मियों की छुट्टियों के लिए एक शब्द हो जाएगा ग्रीष्मावकाश। तो वाक्य बनेगा, ग्रीष्मावकाश में मैंने अपने मित्रों के साथ मसूरी घूमने जाने का निर्णय लिया। बच्चों, आपको सिर्फ क्या चेंज करना है इसमें, गर्मियों की छुट्टियों यानी कि शब्द समूहों के स्थान पर सिर्फ एक शब्द का प्रयोग करना है। दूसरा वाक्य है, विष्णु शर्मा अच्छे कुल में जन्म लेने वाले ब्राह्मण थे। अब यहाँ रेखांकित शब्दों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग करना है। अब अच्छे कुल में जन्म लेने वाले को कहते हैं कुलीन। यहाँ पर अनेक शब्दों के लिए एक शब्द हो जाएगा कुलीन। तो इसका वाक्य जो बनेगा वो बनेगा, विष्णु शर्मा कुलीन ब्राह्मण थे। तीसरा वाक्य है, उसके साहस की तुलना नहीं की जा सकती। रेखांकित शब्दों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग करना है यहाँ पर। तो तुलना नहीं की जा सकती, जिसकी तुलना नहीं की जा सकती है उसको क्या कहते हैं, अतुलनीय। तो इसका हो जाएगा उसका साहस अतुलनीय है। बच्चों, शब्द समूह के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग इस प्रकार के वाक्य बनाने के लिए आपको सिर्फ अनेक शब्दों को एक शब्द में परिवर्तित कर देना है और बाकी शब्द जो है वैसे के वैसे ही लिख देना है। सातवां है लिंग एवं वचन परिवर्तन। वाक्य है, बालक गुड्डे से खेल रहा है। इस वाक्य में रेखांकित शब्दों के लिंग बदलकर वाक्य को दोबारा लिखिए।
अब इसका जो लिंग परिवर्तन करेंगे तो बालक का हो जाएगा बालिका, क्योंकि बालक जो है पुल्लिंग शब्द है और बालिका जो है स्त्रीलिंग शब्द है। गुड्डे का हो जाएगा गुड़िया और क्रिया जो है खेल रहा है तो जब स्त्रीलिंग में उसको प्रयोग करेंगे तो हो जाएगा खेल रही है। तो बालिका गुड़िया से खेल रही है। दूसरा वाक्य है, विद्वान पुरुष सम्राट के साथ रहता है। इस वाक्य को स्त्रीलिंग में परिवर्तन करना है तो विद्वान का हो जाएगा विदुषी, क्योंकि विद्वान शब्द का जो स्त्रीलिंग शब्द होता है वो विदुषी होता है और पुरुष का स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा स्त्री। सम्राट का साम्राज्ञी हो जाएगा, के साथ वैसे ही रहेगा और रहता जो क्रिया है वो स्त्रीलिंग में चेंज हो जाएगा तो रहती हो जाएगा। तो विदुषी स्त्री साम्राज्ञी के साथ रहती है। तीसरा है, बुद्धिमान पुरुष सत्य के मार्ग से नहीं हटता है। इस वाक्य को स्त्रीलिंग में बदलना है तो बुद्धिमान का हो जाएगा बुद्धिमती और पुरुष का हो जाएगा स्त्री। सत्य के मार्ग से नहीं हटती है। हटता का क्या हो जाएगा स्त्रीलिंग? हटती है। तो पूरा वाक्य हो जाएगा बुद्धिमती स्त्री सत्य के मार्ग से नहीं हटती है। आठवां है अर्थ एवं रचना के आधार पर वाक्य परिवर्तन किस प्रकार होता है, आइए इसे भी देखते हैं। वाक्य है, मेरा छोटा भाई मेरी बात अवश्य सुनेगा। इस वाक्य को चाहिए शब्द का प्रयोग कर दोबारा लिखना है। दूसरा वाक्य जो बनेगा, मेरे छोटे भाई को मेरी बात अवश्य सुननी चाहिए। यहाँ पर हम चाहिए शब्द जोड़ देंगे और सुनेगा का सुननी हो जाएगा। दूसरा है, सूर्योदय हुआ और पक्षी बोलने लगे। इसमें ही शब्द का प्रयोग करना है तो वाक्य बनेगा, सूर्योदय होते ही पक्षी बोलने लगे। तीसरा है, मैं यह पुस्तक पढ़ूँगा। इस वाक्य में इच्छा का प्रयोग कर वाक्य को दोबारा लिखना है तो वाक्य बनेगा, मेरी इच्छा है कि मैं यह पुस्तक पढ़ूं। बच्चों, यह इच्छावाचक वाक्य है क्योंकि इसमें इच्छा जताई जा रही है। अर्थ एवं रचना के आधार पर वाक्य परिवर्तन करते समय हमें विशेष बात का ध्यान देना होगा कि जो रेखांकित शब्द दिया है उसी को विशेष ध्यान देकर उस वाक्य का परिवर्तन करें। नौवां है श्रुति संभिन्नार्थक शब्द। श्रुति संभिन्नार्थक का अर्थ होता है जो सुनने में एक जैसे लगे किंतु उसके अर्थ में अंतर होता है। वाक्य है, साँझ होते ही पक्षी अपने अपने नीर को लौट आते हैं। इसमें रेखांकित शब्द के स्थान पर सही शब्द का प्रयोग करना है। इस वाक्य में रेखांकित शब्द है नीर। नीर का अर्थ होता है जल या पानी। तो अब इसका जब हम वाक्य में परिवर्तन करेंगे, रेखांकित शब्दों के स्थान पर हम क्या लगाएँगे? नीड़ लगाएँगे। नीड़ का अर्थ होता है घोंसला। तो हो जाएगा वाक्य, साँझ होते ही पक्षी अपने अपने नीड़ यानी कि घोंसले को लौट आते हैं। दूसरा वाक्य है, यदि बाढ़ पीड़ितों को अवलंब सहायता न भिजवाई गई तो स्थिति बेकाबू हो जाएगी। अवलंब का अर्थ होता है सहारा, तो यहाँ पर सहारा शब्द सही नहीं है। अवलंब की जगह हो जाएगा अविलंब। अविलंब का अर्थ होता है बिना देरी किए हुए। तो इसका वाक्य बनेगा, यदि बाढ़ पीड़ितों को अविलंब सहायता नहीं भिजवाई गई तो स्थिति बेकाबू हो जाएगी। तीसरा है, मेरा लक्ष्य एक सफल चिकित्सक बनना है। यहाँ पर रेखांकित शब्द के स्थान पर सही शब्द का प्रयोग करना है। इस वाक्य में रेखांकित शब्द है लक्ष्य। लक्ष्य का अर्थ होता है लाख। तो इस वाक्य में अगर हम लाख शब्द बनाते हैं तो वह गलत है। तो बच्चों, हम लक्ष्य के जगह पर लक्ष्य शब्द का प्रयोग करेंगे तो हो जाएगा वाक्य, मेरा लक्ष्य एक सफल चिकित्सक बनना है। लक्ष्य क्या अर्थ क्या होता है? उद्देश्य होता है। तो मेरा उद्देश्य एक सफल चिकित्सक बनना है। बच्चों, आपने देखा इस वाक्य में जो दोनों शब्द हैं सुनने में एक ही जैसे लग रहे हैं, लेकिन इसके अर्थ में तो बच्चों, श्रुति संभिन्नार्थक शब्द में वाक्य में परिवर्तन करते समय आप ध्यान दीजिएगा कि सबसे पहले उस शब्द का अर्थ समझिएगा, फिर उसके बाद उस वाक्य में परिवर्तन करिएगा।
अंतर है।
दसवां है अन्य। बच्चों, कुछ अन्य प्रकार का भी वाक्य आपको मिलेगा जिसको निर्देशानुसार आपको वाक्य परिवर्तन करने के लिए बोला जाएगा, तो आप उस निर्देश को ध्यान में रखते हुए उसका वाक्य परिवर्तन करेंगे। जैसे यहाँ एक वाक्य दिया है कि को एक बार बुलाया बीरबल ने अकबर। उचित वाक्य रचना के लिए शब्दों को पुनः क्रम से लगाना है। यहाँ पर ये यह जो वाक्य दिया गया है वह अव्यवस्थित है, उसको व्यवस्थित क्रम में लगाना है। तो वाक्य बनेगा, अकबर ने एक बार बीरबल को बुलाया। यहाँ पर इस वाक्य में अकबर ने कर्ता हो गया और बीरबल को ये कर्म हो गया, बुलाया जो है क्रिया हो गया। तो आपका वाक्य बनेगा, अकबर ने एक बार बीरबल को बुलाया। बच्चों, सबसे पहले ऐसे वाक्य बनाने के लिए सबसे पहले कर्ता रखते हैं, फिर कर्म रखते हैं, फिर उसके बाद क्रिया रखते हैं। दूसरा वाक्य है, करे कार्य पूरा ईश्वर आपका हो। अब इन वाक्यों में शब्दों को क्रम से लगाकर उचित वाक्य बनाना है। तो इसका उचित वाक्य हो जाएगा, ईश्वर करे आपका कार्य पूरा हो।
तीसरा वाक्य है, पर रहे प्रभु आपकी बनी कृपा। अब उचित वाक्य रचना के लिए शब्दों को पुनः क्रम से लगाना यानी कि व्यवस्थित क्रम में सही करना है इसको। तो इसका वाक्य बनेगा, आप पर प्रभु की कृपा बनी रहे। बच्चों, आपको वाक्य रूपांतरण में एक एक प्रकार के वाक्य को दूसरे प्रकार के वाक्य में निर्देशानुसार परिवर्तन करना है। इस बात का इस इस टॉपिक में विशेष ध्यान दीजिएगा कि निर्देश को ध्यान से पढ़िएगा, उसके अनुसार ही आप उसके वाक्य में परिवर्तन करिएगा। आशा करती हूँ कि आपको वाक्य रूपांतरण अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस वीडियो को बार बार देखिए और समझने का प्रयास करिए। धन्यवाद।